नमस्ते बच्चों, आज से हम लोग जो है क्लास 10th का एक बहुत ही आसान और बहुत महत्वपूर्ण चैप्टर स्टार्ट करने वाले हैं, जिसका नाम है बहुपद। महत्वपूर्ण इसलिए हम बोल रहे हैं क्योंकि बहुपद चैप्टर जब पूरा पढ़िएगा और इसमें जितना कॉन्सेप्ट आप सीखिएगा, ये कॉन्सेप्ट जब तक गणित से आप जुड़े रहिएगा, आप ट्वेल्थ में गणित पढ़ें या ट्वेल्थ के आगे कंपटीशन के नाम पे गणित पढ़ें, हर जगह इसका कॉन्सेप्ट आपको काम देने वाला है। त्वरित अगर हम बात करें तो class 10th का जो चैप्टर 2 है बहुपद, ये आप जो पढ़ रहे हैं ना, ये सेम चैप्टर 4 में आपको काम दे देगा 10th में ही, जिसका नाम है द्विघात समीकरण। जो बहुपद में हम पढ़ रहे हैं लगभग वही चीज और उससे थोड़ा सा आगे हम चैप्टर 4 जो है द्विघात समीकरण उसमें पढ़ने वाले हैं, तो इसलिए भी यह चैप्टर बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है। तो आइए आज हम इस वीडियो में चर्चा करने वाले हैं कि बहुपद आखिर होता क्या है। ठीक है, हम पहले बहुपद समझाएंगे आखिर बहुपद होता क्या है, फिर हम उसका कुछ एग्जाम्पल आपको समझाएंगे जिसके सहारे आपको समझ में आएगा कि किसे हम बहुपद बोल सकते हैं और किसे बहुपद हम नहीं बोल सकते, यानी कि परिभाषा और कुछ सवाल के माध्यम से आपको बहुपद हम समझाने का प्रयास करेंगे और फिर हम कुछ ऑब्जेक्टिव प्रश्न आपसे डिस्कस करेंगे जो परीक्षा में कहीं ना कहीं कभी ना कभी बोर्ड परीक्षा में <coughs> Bihar Board में पूछा गया है, हाँ कि ना। और सबसे ज़रूरी बात क्या होगा बुआ, सबसे ज़रूरी बात ये होगा कि <coughs> यहाँ पे जो भी शब्द आपको दिखने वाला है बार बार, वो हम पहले आपको बता देते हैं। सबसे पहले हम आपको समझा रहे हैं कि ये शब्द अचर क्या है। बहुत बच्चा को पहले से पता होगा कि अचर क्या होता है, जिन्हें नहीं पता है वह जान जाइए कि अचर क्या होता है। एक संख्यात्मक जो है ना, संख्या मतलब जो संख्या होता है ना, निश्चित संख्या, सिंपल, जैसे कि आठ माइनस तीन दो बटा पाँच पाई, यही सब अचर कहलाता है। संख्या जो है वो अचर कहलाता है। तो ये शब्द अगर बार बार आपको दिखेगा तो कंफ्यूज नहीं होना, इसका मतलब बस संख्या हो रहा है, यहाँ पे याद रखिएगा। एक शब्द आपको बार बार दिखेगा चर। तो जो <coughs> चर है वो इंग्लिश अल्फ़ाबेट जो है उसे जब हम गणित में यूज करते हैं, अमूमन एक्स वाई जेड ज़्यादा यूज होता है, तो इसी सबको हम क्या बोलते हैं, इसी सबको हम चर बोलते हैं, हाँ कि ना। इसी को यहाँ लिखा गया है कि यह एक ऐसा प्रतीक होता है जो वास्तविक मान जो है धारण कर सकता है, अलग-अलग वास्तविक मान धारण कर सकता है। आप देखते होंगे कभी x का मान 5 हो जाता है तो कभी x का मान 3 हो जाता है, कभी x का मान माइनस पाँच बटा तीन हो जाता है। तो अलग-अलग समय ये अलग-अलग मान धारण करता है। अगर इसको हम सही से आपको समझाना चाहें तो आपको वृत्त की परिधि पता होगा। वृत्त की, वृत्त की परिधि क्या होता है याद कीजिए, उसका फॉर्मूला होता है दो पाई आर, और वृत्त की परिधि को अगर हम सी बोलते हैं तो आप क्या पाते हैं, आप क्या पाते हैं कि यहाँ पे दो और पाई क्या है, चर है, सॉरी दो और पाई क्या है, अचर है। क्यों? क्योंकि ये फिक्स है, कभी नहीं बदलेगा। कोई भी वृत्त आ जाए, वृत्त का त्रिज्या, वृत्त की जो त्रिज्या है आर कुछ भी आ जाए, ये मान नहीं बदलने वाला है। हर जगह दो दो ही रहेगा, इसका वैल्यू बाईस बटा सात ही रहेगा, या कहीं जरूरत पड़ता है तो तीन दशमलव एक चार हम यूज कर लेते हैं, लेकिन वैल्यू फिक्स होता है, इसका मान फिक्स होता है। हमेशा क्या बदलता है तो ये सी बदलता है, यानी परिधि का मान बदल जाता है। कभी परिधि कुछ आएगा, कभी परिधि कुछ आएगा, और आर बदलता है, आर बदलते जाता है। आर का यहाँ अलग अलग मान हो सकता है, एक भी हो सकता है, दो भी हो सकता है, तीन भी हो सकता है, चार भी हो सकता है, हाँ कि ना, वो मात्रक इसमें लगा रहेगा सेंटीमीटर मीटर। और ये बदलता जाता है तो ये भी बदलता चला जाता है। तो इस केस में जो वृत्त की परिधि है दो पाई आर, इसमें हम क्या आपको समझाना चाह रहे हैं कि दो पाई जो है मेरा अचर है, क्योंकि ये फिक्स है, निश्चित है, और सी आर मेरा यहाँ जो है चर का काम कर रहा है। सिंपल सी बात है, ठीक है। दो पाई क्या है, अचर है यानी फिक्स है, और सी और आर क्या है, चर है। क्यों? क्योंकि ये अलग अलग मान धारण करता है, यही मेरा चर कहलाता है। इसे साधारण भाषा में आप समझना चाहते हैं तो इंग्लिश अल्फाबेट जो हमारा है ए से लेके जेड तक, उसे हम चर बोलते हैं। सिंपल सी बात है। ये दो बात ध्यान रखिएगा, <laughs> चर अचर आपको बहुत बार सुनने को मिलेगा, ठीक है। अब आ जाइए, ये क्या होता है बीजीय व्यंजक। ये एट्थ स्टैंडर्ड तक, क्लास एट्थ तक जो है आप इसके बारे में पढ़े हैं। बीजीय व्यंजक कुछ नहीं होता है बउआ, बस चर और अचर से मिलकर जो लिखाता है ना प्लस माइनस साइन के साथ, उसी को हम बीजीय व्यंजक बोलते हैं। जैसे कि हम लिख दिए सात एक्स, जैसे कि हम लिख दिए माइनस तीन बटा पाँच एक्स, जैसे कि हम लिख दिए कुछ भी लिख दिए पाँच एक्स, ठीक है। तो ये सब ध्यान से अगर आप देखिएगा पहले तो, तो ये सब जो है ना, ये इसको हम बीजीय व्यंजक बोल सकते हैं। किससे बना है? तो चर और अचर के संयोजन से बना है, यानी कि चर और अचर से मिल के ये बना है। ध्यान से देखिए, सात चर है, सॉरी सात अचर है और एक्स मेरा चर है, तो अचर और चर से मिलकर ये बना, यही बीजीय व्यंजक हो गया। प्लस माइनस का भी यूज होता है, जैसे कि अगर हम लिख दें, जैसे कि हम लिख दें, जैसे कि अगर हम लिख दें, तो ये सब भी बीजीय व्यंजक के अंतर्गत आता है। और इसमें हम क्या पाते हैं कि जो है यहां पे ये सब बीजीय व्यंजक, ये जो लिखा है ना वो ऐसे हम पद बोलते हैं गणित की भाषा में। तो ये बीजीय व्यंजक में हम क्या पाते हैं कि दो पद है, एक सात एक्स है इसमें और एक पांच है, दो पद है, एक सात एक्स और एक पांच, इसी को बीजीय व्यंजक बोलते हैं। इसमें देखो चार पद है, ये एक पद, ये दूसरा पद, ये तीसरा पद और ये चौथा पद।
एक पद सात एक्स पे पावर चार है, दूसरा पद माइनस सात एक्स स्क्वायर है। जब भी हम पद के बात करेंगे तो साइन के साथ हमें लेना है, तो ये माइनस सात एक्स स्क्वायर इसका दूसरा पद है। उसी तरह से इसका तीसरा पद पांच एक्स है और इसका चौथा पद माइनस नौ है। इसी तरह से इसमें तीन पद है, वो तीन पद अगर हम आपसे पूछ दें कौन कौन है तो आप बोलिएगा जी तीन बाई क्यूब है, माइनस सात बाई है और पांच है। ये तीन पद से ये बीजीय व्यंजक तैयार हुआ है, हाँ कि ना। तो इसे हम बोलते हैं बीजीय व्यंजक। ये बेसिक सा बात था जो आपको पता होना चाहिए था। अब हम आगे बढ़ते हैं और आपको समझाने का प्रयास करते हैं कि एक चर में बहुपद क्या है, क्योंकि यही कॉन्सेप्ट हमें <laughs> नाइन्थ और टेंथ के स्तर पे पढ़ना है, इसलिए इस कॉन्सेप्ट को हम समझते हैं। ये अगर आप यहाँ से इस बात को समझने में सफल हो जाते हैं कि आखिर बहुपद होता क्या है, तो 100% जो है एक से दो ऑब्जेक्टिव आपके बोर्ड एग्जाम में आने वाला है, जहां आपको चार ऑप्शन दे देगा, ऑब्जेक्टिव प्रश्न रहने वाला है जहां चार ऑब्जेक्टिव दे देगा और बोलेगा कि निम्न में से कौन बहुपद है या निम्न में से कौन बहुपद नहीं है। तो इस पे हम लोग काम करेंगे। देखो बहुपद का सिंपल सा क्या मतलब होता है ना, बस एक लाइन में आप समझ सकते हैं, चर पर घात पूर्ण संख्या। कोई भी बीजीय व्यंजक, कोई भी फिगर, कोई भी डिजाइन हमारे सामने प्रस्तुत कर दे और बोले कि पहचानो वो बहुपद है कि नहीं है, तो बस हम उसे हम एक चीज से तय कर देंगे। कैसे तय करेंगे कि वो जो लिखा हुआ मेरे सामने क्वांटिटी है वो बहुपद है कि नहीं है, तो बस हमें एक चीज वहां पे करना है। हमें ये देखना है कि जी चर जो है ना वहां मौजूद, वहां जो चर है ना मौजूद, उस चर का जो घात है, उस चर का जो घात है वो पूर्ण संख्या होना चाहिए। समझे कि नहीं समझे? पूर्ण संख्या क्या होता है, आप चैप्टर वन में ही पढ़ चुके हैं। पूर्ण संख्या हम बोलते हैं जो जीरो से स्टार्ट होता है, जीरो एक दो तीन से आगे आप बढ़ते चल जाइएगा, ये सब आपका पूर्ण संख्या हो जाता है। जीरो प्लस गिनती की संख्या पूर्ण संख्या। यानी कि अगर हम आपको बोल दिए कि भाई तीन बटा <laughs> पांच क्या पूर्ण संख्या है, तो बोलेंगे नहीं। हम बोल दिए जी माइनस पांच पूर्ण संख्या है, तो आप बोलिएगा नहीं। समझे कि नहीं समझे? हम बोल दिए रूट दो पूर्ण संख्या है, तो आप बोलिएगा नहीं। ये बात ध्यान रहेगा क्या, कोई भी फ्रैक्शन, कोई भी बटे में अगर संख्या दिख रहा है ना, वो पूर्ण संख्या नहीं होता है। माइनस में कभी भी संख्या दिख जाएगा पूर्ण संख्या नहीं होगा। रूट में अगर कोई संख्या दिख रहा है तो वो पूर्ण संख्या नहीं कहलाता है। सिंपल सा बात है, पूर्ण संख्या ये सब कहलाता है। जीरो और गिनती की संख्या, सिंपल सी बात है। अब अगर हम आगे बढ़ जाए तो चर पे घात क्या क्या का क्या मतलब होता है। देखो ये चर है और इस पे ये घात है, घात का मतलब पावर। ये चर है और इस पे देखिए ध्यान से घात है। <coughs> ये चर है, देखिए इस पे ध्यान से, ये इसका घात हो गया, ये इसका पावर हो गया। <coughs> ये चर है और मान के चलिए इस पे ये इसका पावर हो गया, घात हो गया।
अब ध्यान से समझिए, यहां जो बात लिखा हुआ है कि चर पर घात पूर्ण संख्या, तो भाई यहां भी चर पे घात है, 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 लेकिन बहुपद होने के लिए, बहुपद होने के लिए बोला जा रहा है कि घात जो है ना चर पे वो पूर्ण संख्या होना चाहिए। चर पे घात तो चारों जगह है, चर पे घात तो चारों चारों जगह है, लेकिन पूर्ण संख्या कहाँ है ये हमें पहचान करना पड़ेगा अगर हमें ये बताना है कि बहुपद है कि नहीं। तो अब ध्यान से देखिए, चर पे जो पावर है रूट दो है, तो ये तो पूर्ण संख्या नहीं है, यानी ये सिचुएशन जो हमारे सामने नजर आ रहा है इस केस में चर पर घात पूर्ण संख्या नहीं है। इस केस को देखिए, चर पे घात तो है लेकिन वो पूर्ण संख्या नहीं है, क्योंकि चर पे जो घात है वो सात बटा तीन है और सात बटा तीन मेरे भाई पूर्ण संख्या नहीं होता। अब यहां आइए, चर पे घात तो है लेकिन चर पे जो घात है ना माइनस सात है और ये पूर्ण संख्या नहीं है, यानी यहां भी चर पे घात पूर्ण संख्या नहीं है, यहां भी चर पे घात पूर्ण संख्या नहीं है, यहां भी चर पे घात पूर्ण संख्या नहीं है। अब यहां आइए, हम यहां क्या देख रहे हैं कि चर पे घात जो है पूर्ण संख्या है, क्योंकि चर पे घात यहां पांच है। तो जो यहां लाइन लिखा हुआ है ना वो बस एक जगह में दिखा यहां, यानी कि जब भी चर पे घात आपको पूर्ण संख्या दिखाई पड़ेगा आप वहां बोल दीजिएगा कि वो बहुपद है। हम आपको एग्जाम्पल से समझाने का प्रयास करते हैं। अगर लिखा हुआ है सात एक्स पे पावर पांच, नौ एक्स पे पावर चार प्लस सात एक्स प्लस नौ, हम क्या देख रहे हैं, एक एक पद को देखना पड़ेगा। अभी हम तुरंत आपको बताएं कि इसे पद बोलते हैं, तो पहला पद, दूसरा पद, तीसरा पद, चौथा पद, ठीक है। बहुपद, बहुपद में बहुत कॉन्सेप्ट है। बहुपद का घात क्या होता है, उसका गुणांक, बहुपद के पदों में गुणांक क्या किसे हम बोलते हैं, बहुपद, तो बहुत सारा कॉन्सेप्ट है। शून्य क्या होता है, अल्फा बीटा क्या है, वो सारा बात आपको धीरे धीरे करके आगे के लेक्चर में हम प्रोवाइड करवाएंगे। आज सिर्फ हम फोकस कर रहे हैं कि हम बहुपद का पहचान कर सकें, समझे कि नहीं समझे, तो ध्यान से समझने का प्रयास कीजिएगा। चार पद हमारे सामने नजर आ रहा है, हम चारों पद में देखेंगे कि चर पे घात पूर्ण संख्या है। अगर चारों पद मतलब जितना पद दिखाई पड़ेगा, यहां चार पद दिखाई पड़ रहा है तो चारों पद में चेक करना पड़ेगा। अगर चारों पद में हम देखेंगे कि भैया चर पे जो घात है ना वो पूर्ण संख्या है, तो बोलेंगे ये बहुपद है, अन्यथा ये बहुपद नहीं होगा। इस बात का हम ख्याल रखेंगे। तो अगर हम ध्यान से देखने का प्रयास करें मेरे भाई, तो यहां जो बस चर पे घात देखना है, इस सात से हमको कोई मतलब नहीं है। बहुपद तय करने के लिए हमें चर पे बस घात देखना है। ध्यान से इस बात को आप समझिए। तो x पे पावर पांच है यानी पूर्ण संख्या है, ये पास हो गया पद। इस पद पे आइए, बस इससे हमको कोई मतलब नहीं। हम अगर ये तय कर रहे हैं बहुपद है कि नहीं है, तो नौ से हमारा कोई मतलब नहीं। हम देखेंगे इसे, जहां चर दिखाई पड़ रहा है उस पर घात देखेंगे, पूर्ण संख्या है, ओके।
एक्स से कोई पावर नहीं दिखाई पड़ रहा है, एक हमेशा याद रखिएगा, कोई भी चर दिखाई पड़े कभी भी और उस पर अगर पावर आपको नहीं दिखाई पड़ रहा है मतलब वहां पावर एक होता है, मतलब वहां पावर एक होता है, मतलब ये क्या है, पूर्ण संख्या है। घात, घात जो है ना वो पूर्ण संख्या है, क्योंकि एक तो पूर्ण संख्या होता तो ये भी पास हो गया। ये तो अचर है, अचर का मतलब इसमें कोई चर नहीं दिखाई पड़ रहा है, तो कभी भी अचर पद आपको दिखाई पड़े ना, इसे हम अचर पद बोलते हैं बहुपद की भाषा में, गणित की भाषा में। तो जब भी अचर पद दिखाई पड़े वो हमेशा उस पे घात जो है पूर्ण संख्या होता है। कैसे होता है भाई? तो क्या हम यहाँ अपने मन से x पे पावर जीरो लिख सकते हैं? कहीं भी पावर जीरो दिखाई पड़े, कहीं भी पावर जीरो दिखाई पड़े, कहीं भी पावर जीरो दिखाई पड़े, सब का मतलब एक होता है, हाँ कि ना? अरे सब का मतलब एक होता है, हाँ कि ना? तो हम अपने मन से ये लिख दिए, इसका क्या मतलब? इसका मतलब है नौ गुने एक, क्योंकि x पे पावर जीरो का वैल्यू एक होता है, इसका मतलब नौ ही तो है, तो कुछ फर्क थोड़े पड़ा, नौ का नौ ही है। आपको हम समझाने के लिए बता रहे हैं कि कैसे अचर जहां लिखा है, हम यहाँ बोल रहे हैं कि यहाँ जो घात मौजूद है उस पर पावर पूर्ण संख्या है, तो भाई जीरो पूर्ण संख्या होता है क्या? हाँ, तो यहाँ बाई लगा के जीरो लगा देंगे। था अचर, था ये अचर था, लेकिन हम अपने मन से क्या किए, यहाँ पे एक चर लगा दिए और पावर जीरो दे दिए, उसका वैल्यू एक होता है। इसलिए हम बोलते हैं, इसलिए हम बोलते हैं कि कोई भी अचर पद दिखाई पड़ रहा हो तो उसे हम बहुपद की श्रेणी में रखेंगे, हाँ कि ना? तो भाई मेरे <coughs> तो ये जो सामने हमें दिखाई पड़ रहा है ये पूरा का पूरा जो है क्वांटिटी या बीजीय व्यंजक इसे बोलेंगे, तो क्या इसे हम बहुपद बोल सकते हैं? तो बहुपद बोल सकते हैं। क्यों इसे हम बहुपद बोल रहे हैं? क्योंकि इसमें चार पद, पद मौजूद था और चारों पद में हम क्या देखें कि घात पे जो घात है चर पे वो पूर्ण संख्या है, इसलिए हम इसे क्या बोल दिए, बहुपद बोल दिए। और एग्जाम्पल लीजिए, हमारे सामने सवाल दे दे, हमारे सामने सवाल दे दे कि जी क्या हम इसे बहुपद बोल सकते हैं, क्या हम इसे बहुपद <coughs> बोल सकते हैं? तो हम बोलेंगे इसे हम बहुपद बोल सकते हैं। कैसे इसे हम बहुपद बोल रहे हैं? तो सिंपल फंडा है, चर देखना है। हम क्या देख रहे हैं, हम क्या देख रहे हैं कि जो चर है उस पे घात पूर्ण संख्या है, जो चर है उस पे घात पूर्ण संख्या है, जो चर है उस पे घात पूर्ण संख्या है, यहाँ अचर है, यहाँ भी घात पूर्ण संख्या है, तो इसलिए ये बहुपद है। अब देखिए कहाँ कहाँ ये बहुपद नहीं होता है। सबसे ज़्यादा जरूरी यहाँ समझना बहुपद के केस में ये है, अगर हमें ये तय करना होता है कि कौन सा व्यंजक हमारा बहुपद होगा और कौन सा व्यंजक हमारा बहुपद नहीं होगा, तो इसमें ज़्यादा फोकस हमें करना है किस तरह का सिचुएशन में हम बहुपद नहीं बोलेंगे। तो सबसे पहला हम एग्जाम्पल आपको देते हैं, ये वाला देखिए।
हम क्या बोले थे, बहुपद तय करने के लिए जितना पद हमें दिखाई पड़ रहा है व्यंजन में सबको क्या करेंगे, या व्यंजक में जो भी इसे बोला जाए, जितना दिखाई पड़ रहा है ना सबका हम चर देखेंगे और चर पे घात चेक करेंगे हर पद का। यहां ओके है क्योंकि जो चर दिखाई पड़ रहा है उस पर घात सात है, मतलब पूर्ण संख्या है, चर पे घात पूर्ण संख्या है। यहां भी चर पे घात पूर्ण संख्या है, यहां भी चर पे घात पूर्ण संख्या है। लेकिन मेरे भाई, लेकिन मेरे भाई यहाँ अगर आप ध्यान से इस पद को देखिएगा, ये पद है सात एक्स पे पावर माइनस तीन, तो चर पे जो घात दिखाई पड़ रहा है वो पूर्ण संख्या नहीं है, इसलिए हम क्या बोलेंगे कि ये बहुपद नहीं है। ऐसा नहीं कि सिर्फ ये बहुपद नहीं, ये पूरा का पूरा क्वांटिटी किस श्रेणी में चला जाएगा कि भाई ये बहुपद नहीं है। एक पद भी कहीं डैमेज हो गया तो वो बहुपद नहीं होगा। यानी याद रखना है कि अगर कभी पावर चर पे माइनस में दिखाई पड़ जाए तो वो बहुपद नहीं होगा, कहीं भी दिखाई पड़ जाए वो बहुपद नहीं होगा। दूसरा सिचुएशन याद रखना है कि अगर कभी भी, अगर कभी भी चर पे पावर आपको बटे में दिखाई पड़ जाए, चर पे पावर आपको बटे में दिखाई पड़ जाए तब भी बहुपद नहीं होगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पे इस पद में हम क्या देख रहे हैं कि चर पे जो पावर है ना वो पूर्ण संख्या नहीं है। यानी दूसरा सिचुएशन क्या दिखाई पड़ेगा कि चर पे जो पावर है वो बटे में नहीं रहना चाहिए, बटे में मतलब कुछ भी नहीं रहना चाहिए। ठीक है, ये दो बात हो गया। तीसरा बात ध्यान रखेंगे कि मेरा जो चर है वो कभी रूट में नहीं होना चाहिए। मेरा जो चर है वो कभी रूट में नहीं होना चाहिए, क्योंकि आपको पता है रूट का मतलब ही होता है पावर, जो भी इसके अंदर लिखा, अगर x लिखा है तो इसका मतलब होता है x पे पावर एक बटा दो, अगर पाँच लिखा है मतलब होता है पाँच पे पावर एक बटा दो, मतलब कि रूट का मतलब ही होता है पावर हाफ यानी एक बटा दो। तो अभी तुरंत बताए ना कि पावर अगर बटे में है तो वो बहुपद की श्रेणी में नहीं आएगा। तो यहाँ रूट अगर कभी भी आपको दिख जाए, चर जो है रूट के अंदर दिख जाए, तो हम बोलेंगे वो बहुपद नहीं है। तीन सिचुएशन दिख गया। एक, एक सिचुएशन आपको दिखाई पड़ेगा, एक सिचुएशन आपको दिखाई पड़ेगा जब हमारा, जब हमारा जो चर है वो हर के रूप में कभी आ जाए। जब चर हमारा हर के रूप में आ जाएगा उस केस में भी हम बोलेंगे कि वो बहुपद नहीं है। काहे जी? क्योंकि आपको पता होना चाहिए, आपको पता होना चाहिए ये <coughs> जो चर है इसे अगर हम अंश के रूप में भेजेंगे तो पावर का साइन उल्टा हो जाता है। अभी पावर एक है, पावर एक है, ऊपर जाएगा तो पावर माइनस एक हो जाएगा। तो पावर माइनस हुआ कि नहीं हुआ? अरे पावर माइनस हुआ कि नहीं हुआ? तो इस केस में हम, इस केस में भी हम बोलेंगे ये बहुपद नहीं होता है। समझे कि नहीं समझे? यही चार सिचुएशन आपको दिखाई पड़ेगा जहां आप बोलिएगा ये बहुपद नहीं है। पहला सिचुएशन क्या दिखाई पड़ेगा? पावर माइनस में नहीं होना चाहिए। दूसरा सिचुएशन क्या दिखाई पड़ेगा, पावर बटे में नहीं होना चाहिए, चर, चर पे हम बात कर रहे हैं। तीसरा, कभी रूट के अंदर चर नहीं होना चाहिए। चौथा, कभी मेरा जो चर है वो हर के रूप में नहीं होना चाहिए। याद रखिएगा, सिर्फ चर के पावर से तय होगा बहुपद है कि नहीं है, इस बात का आप ख्याल रखिएगा, ठीक है। अगर कभी आपको सिचुएशन दिखाई पड़ जाए तो हम बोलेंगे भाई साहब कि ये बहुपद है, अंक ये वाला बटे में रहने से कोई दिक्कत नहीं है, चर पे पावर तो हर जगह पूर्ण संख्या है। अगर कभी सिचुएशन दिखाई पड़ जाए हम बोलेंगे ये बहुपद है। भाई ये संख्या से हमें क्या काम है, रूट में है तो है, चर रूट में नहीं रहना चाहिए, चर रूट में नहीं रहना चाहिए। अगर यहां सिचुएशन आ जाता, यहां सिचुएशन आ जाता कि तीन है, x है और x पे पावर मान लो यहां तीन बटा पांच है, तब बोलते ही बहुपद नहीं है। चर पे पावर देखना है बटे में है कि नहीं, ई बटे से हमारा कोई मतलब नहीं है। यहां पे अगर यही सिचुएशन कुछ ऐसा आ जाता, ऐसा आ जाता, ठीक है, तो बोलते ये बहुपद नहीं है। क्यों? ये यहां इसको ऐसे कर सकते हैं आप, तो बोलते हैं बहुपद नहीं है। क्यों? क्योंकि यहां चर जो है हमारा, चर भी रूट के अंदर चला गया, तो चर कभी रूट के अंदर नहीं होना चाहिए। कभी ऐसे भी सिचुएशन हमें दिख जाएगा तब भी बोलेंगे हम बहुपद नहीं है, बस चर को देखना है कि रूट के अंदर नहीं होना चाहिए। तीसरा है, तीसरा सिचुएशन क्या है कि कभी वो हर के रूप में नहीं होना चाहिए, यानी कि, यानी कि कुछ ऐसा कभी नहीं दिखना चाहिए x प्लस एक बटा एक्स, तब भी हम बोलेंगे वो बहुपद नहीं है, हाँ कि ना। तो हमें लगता है आपको समझ में आएगा। हम कुछ अभी एग्जाम्पल देंगे, आपको बताना है कि वो बहुपद है कि नहीं है। कब बोलना है बहुपद नहीं है? जब हम चर पे पावर माइनस में देखेंगे, जब हम चर पे पावर बटे में देखेंगे, जब हम चर को रूट के अंदर देख लेंगे, और जब हम चर को हर के रूप में देखेंगे तो हम बोलेंगे कि वो बहुपद नहीं है। इस बात को आप ध्यान रखिए। अब हम कुछ आपको एग्जाम्पल देंगे और वहां इस बात का काट होगा और कंफ्यूजन क्रिएट होगा और वहां से हम समझने का प्रयास करेंगे कि बहुपद है कि नहीं। गौर कीजिएगा, हम बोले एक चर में बहुपद, यानी कि अगर कभी हमें <coughs> कुछ ऐसा दिखाई पड़ रहा है तो ये बहुपद है, ऐसा नहीं कि ये बहुपद नहीं है, ठीक है, ये बहुपद है। क्या है बहुपद है भाई? तो जो चर है उस पे पावर आप देखिए पूर्ण संख्या है, जो चर है उस पे पावर देखिए पूर्ण संख्या है, जो चर है उस पे पावर देखिए पूर्ण संख्या है, तो ये बहुपद है। क्योंकि बहुपद का परिभाषा क्या है कि भाई चर पे पावर पूर्ण संख्या होना चाहिए, सिंपल सी बात है। तो चर पे पावर पूर्ण संख्या है इसलिए बहुपद है।
इसलिए ये बहुपद है। लेकिन हम एक चर में बहुपद पढ़ रहे हैं ना, नाइन्थ टेंथ में एक चर में बहुपद पढ़ना है। अगर आप यहां देखिएगा तो यहां तीन चर में बहुपद है, तीन चर, एक चर एक्स है, एक चर वाई है और एक चर टी है। हमें पढ़ना है कुछ ऐसा जहां सिर्फ एक चर दिखाई पड़े, सिर्फ एक चर दिखाई पड़े। अब यह इस चीज को देखिए, इसमें केवल एक चर एक्स है, पावर कुछ भी आए, चर तो एक एक है एक्स, लेकिन इसमें चार, तो ये भी बहुपद है, ये भी बहुपद है। पढ़ना हमें ये है, इस बात का ध्यान रखना है। चलिए अब अगर हम बोले कि बताओ ये बहुपद है कि नहीं है, तो हम क्या करेंगे, हम देखेंगे भाई सिर्फ चर पे पावर पूर्ण संख्या, चर पे पावर पूर्ण संख्या, चर पे पावर पूर्ण संख्या, ये तो अचर है, कोई दिक्कत नहीं है, तो हम बोल देंगे ये बहुपद है, हम बोल देंगे ये बहुपद है। कैसे बोल दिए ये बहुपद है? क्योंकि हम देखें कि हर एक पद जो हमारे सामने दिखाई पड़ रहा था उसके चर पे घात जो है पूर्ण संख्या है, इसलिए ये बहुपद है। अब इसको देखिए, चर पे पावर पूर्ण संख्या, यहां भी चर पे पावर पूर्ण संख्या, गौर कीजिएगा सिर्फ रूट पांच है, टी रूट से बाहर है, इसलिए ये बहुपद है। बस चर को देखना है। यहां आओ, चर पे पावर पूर्ण संख्या, चर पे पावर पूर्ण संख्या, ये अचर है, कोई दिक्कत नहीं, इसे भी बहुपद बोल देंगे। तो ये भी बहुपद है, ये भी बहुपद है, ये भी बहुपद है। क्यों तीनों बहुपद है? क्योंकि तीनों जगह चर पे पावर पूर्ण संख्या है, इस बात का हमें ख्याल रखना है। अब आइए यहां पे, ये भी क्या है, बहुपद है, क्योंकि जेड पे पावर 80 है, यानी कि चर पे पावर पूर्ण संख्या, यहाँ चर नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं। कभी अगर आपके सामने सिर्फ सात लिखा आ जाए, यानी कोई अचर लिखा आ जाए, बोले बताओ बहुपद है कि नहीं, तो इसे भी हम बहुपद बोलेंगे। जो अचर होता है वो भी बहुपद होता है। जब हम आपको बहुपद का प्रकार बताएंगे अगला वीडियो में, अगला वीडियो जो है बहुपद का प्रकार पे आएगा, तो वहां आपको समझ में आ जाएगा कि अचर बहुपद भी एक बहुपद होता है। फिलहाल आप इतने समझिए कि सिर्फ सात लिखा है, सिर्फ पंद्रह लिखा है, सिर्फ तीन बटा पाँच लिखा है, इस सबको भी हम बहुपद बोलेंगे। क्यों? क्योंकि यहाँ जो चर होता है, जो छिपा होता है एक तरह से, उस पर भी पावर पूर्ण संख्या होता है, यानी कि बाई पे पावर जीरो, एम पे पावर जीरो, जेड पे पावर जीरो। समझे कि नहीं समझे? ये बात होता है। जैसे कि ये जेड में चल रहा है तो एक के साथ आप जेड यहाँ लगा दीजिए, ये बाई में चल रहा है तो यहाँ बाई पे पावर जीरो लिख दीजिए, यह ये एक्स में चल रहा है तो यहाँ एक्स पे पावर जीरो लिख दीजिए, और ये दर्शा सकते हैं कि भैया यहाँ भी तो जो चर है उस पे पावर पूर्ण संख्या है, क्योंकि जीरो पूर्ण संख्या होता है। चलिए कहानी को हम आगे बढ़ा लेते हैं। अब फिर यहाँ पहचान करते हैं, तो इसे हम बोलेंगे बहुपद है। काहे बहुपद है जी? क्योंकि जो चर पे घात है पूर्ण संख्या है, जो चर पे घात है वो पूर्ण संख्या है, तो बहुपद है। इसे बोलेंगे बहुपद नहीं। काहे नहीं है जी? क्योंकि चर पे जो पावर है वो पूर्ण संख्या नहीं है। जब भी चर पे पावर माइनस में दिखाई पड़े सीधा हम बोलेंगे वो बहुपद नहीं है। अभी तुरंत बोले ये अचर है तो बहुपद है, ये अचर है तो बहुपद है, सीधी सी बात है। और अगर आप इसे देखिएगा दिखाई पड़ रहा है तो हम यहां लिख देते हैं, अगर नहीं दिखाई पड़ रहा है तो लिखा ले एक्स स्क्वायर बटा दो माइनस दो बटा एक्स स्क्वायर।
बताइए ये बहुपद है? तो हम बोलेंगे बहुपद नहीं है। क्यों बहुपद नहीं है? क्योंकि हम यहां अगर ध्यान से देखें तो जो चर है वो हर के रूप में आ गया, बहुपद नहीं है। क्यों? क्योंकि मेरे भाई इसे अगर हम ऊपर भेजेंगे, हर से अंश में भेजेंगे तो पावर का साइन उल्टा हो जाता है, तो प्लस दो है, ऊपर जाके माइनस दो हो गया, यानी चर पे पावर पूर्ण संख्या नहीं है। अब बोलेगा सर यहां तो चर पे पावर पूर्ण संख्या दिख रहा है, लेकिन भाई जब ऊपर भेजेंगे तो माइनस में हो जाएगा ना। व्यापक रूप भी हम आपको आगे बताएंगे बहुपद का, वहां बात आपको और समझ में आएगा, ठीक है। इसीलिए हम यहाँ आपको थोड़ा थोड़ा बात समझा रहे हैं। अब इसे ध्यान से देखिएगा तो ये बहुपद है, क्यों? क्योंकि चर देखो, बस चर पे पावर पूर्ण संख्या हो गया बहुपद। ये बहुपद नहीं है क्योंकि भाई एक बटा दो तो चलो ऐसी रह जाएगा, अचर के साथ कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन एक्स स्क्वायर को जब हम ऊपर भेजेंगे तो एक्स पे पावर माइनस दो हो जाएगा, इसलिए बहुपद नहीं है। इसीलिए हम डायरेक्ट याद करने बोल रहे हैं कि हर के रूप में चर दिखाई पड़े बहुपद नहीं है। अब देखो बहुपद नहीं है, काहे जी? क्योंकि चर पे जो पावर है वो पूर्ण संख्या नहीं है। चर पे पावर जब भी बटे में दिखाई पड़े हम बोलेंगे पूर्ण संख्या नहीं है। ये दिखाई पड़ रहा होगा, ऐसे इधर हम साफ से लिख देते हैं, दो बटा पांच एक्स स्क्वायर माइनस तीन बटा सात एक्स प्लस पांच। चलिए बोलिए, इसे आप बहुपद बोलिएगा? बिल्कुल ये बहुपद है। क्यों जी? क्योंकि घात देखो चर पे पूर्ण संख्या है, कहानी खत्म, ये बटे सम को कोई मतलब नहीं है। इसे गुणांक बोलते हैं, हम आगे आपको समझाएंगे। अब इसे देखिए, हम बोलेंगे ये बहुपद नहीं है, का है? क्योंकि चलो यहां तो चर पे पावर पूर्ण संख्या है, लेकिन यहां चर पे पावर पूर्ण संख्या नहीं था, इसलिए ये बहुपद नहीं है। इसे देखिए, ये बहुपद नहीं है, काहे नहीं है भाई? क्योंकि चलो यहां तो चर पे पावर पूर्ण संख्या है, यहां तो चर पे पावर पूर्ण संख्या है, लेकिन ये पद जो है ना गड़बड़ है। जब भी रूट के अंदर चर दिखाई पड़े बहुपद नहीं है। आगे बढ़ जाइए। अब ये तीन स्पेशल केस आपके सामने हम दिए हैं जो कि थोड़ा सा आपको कंफ्यूजन क्रिएट करेगा। ये तो हम बताए दिए थे कि ये बहुपद है क्योंकि चर पे पावर पूर्ण संख्या, चर पे पावर पूर्ण संख्या, चर पे पावर पूर्ण संख्या। ये तीन चर का बहुपद है, सिंपल सी बात है, तीन चर का बहुपद है, एक्स बाई जेड में बहुपद है। नाइन्थ टेंथ के स्तर पे हम एक चर वाला बहुपद पढ़ते हैं, तो ठीक बात है, पढ़ेंगे एक चर वाला, लेकिन अगर कभी जीवन में दिखाई पड़ जाए तो इसे हम बहुपद बोल देंगे, हाँ कि ना। अब यहां आ जाइए, अब इसको आप देखिएगा, बोलिएगा अरे सर चर दिखाई पड़ रहा है हर के रूप में, तो ये बहुपद नहीं है, हाँ कि ना। लेकिन अगर हम ऐसा बोलेंगे तो गलत हो जाएंगे, क्योंकि हम अभी आपको क्या समझा रहे थे बार बार कि अगर हर के रूप में चर है तो वो बहुपद नहीं है। क्यों?
क्योंकि जब हम भी हर से अंश के रूप में हम भेजते हैं चर को तो उसका पावर का साइन उल्टा हो जाता है। तो प्लस में रहता था तो माइनस हो जाता था, लेकिन अगर इसको ध्यान से देखिएगा तो एक बटा तीन तो चलो ऐसी रह जाएगा अचर। जब इसको हम ऊपर भेजेंगे तो हम क्या बोले, जब चर को हर से अंश में आप भेजिएगा तो उसके पावर का साइन उल्टा हो जाता है, तो यहाँ माइनस दो है तो ऊपर जाके तो प्लस दो हो जाएगा। फिर से समझो, जब भी हम चर को, ठीक है, गणित में जो चर होता है अगर वो हर के रूप में होता है तो उसे हम अंश के रूप में भेज सकते हैं। प्रक्रिया क्या है, तो जब आप अंश <coughs> से हर में या हर से अंश में चर को भेजिएगा, दोनों कर सकते हैं। कभी जरूरत पड़ेगा तो अंश से हर में भेज दीजिए, जरूरत है तो आप हर से अंश में लेके चल जाइए, दोनों काम आप कर सकते हैं। लेकिन शर्त क्या है कि जब हर से अंश में लाइएगा या अंश से हर में आप लेके जाइएगा, ठीक है, इधर से इधर या इधर से इधर आप चर को लेके जाइएगा, तो उसका पावर जो है ना, उसका साइन उल्टा कर देना है, प्लस है तो माइनस, माइनस है तो प्लस। तो हम क्या कह रहे हैं, हम क्या कह रहे हैं कि यहां जो चर दिखाई पड़ रहा है हर के रूप में इसे अंश में भेजेंगे तो पावर का साइन उल्टा हो जाएगा, तो माइनस दो था तो वो क्या हो गया, प्लस दो हो गया मेरे भाई। और ये प्लस दो एक्स है ये है और ये प्लस एक है ये है, तो इस व्यंजन को, इस व्यंजक को हम ऐसा लिख सकते हैं। इसलिए ये बहुपद होगा क्योंकि चर पे पावर पूर्ण संख्या है। आंख मूंद करके ही नहीं देखना है सर यहाँ तो चर पे पावर पूर्ण संख्या नहीं है, हैं? तो हम इसीलिए बेस यहाँ बताते आ रहे थे, समझाते आ, आ, आ रहे थे कि जब हर के रूप में, जब हर के रूप में देखो समझाए कि काहे ही नहीं हुआ, क्योंकि जब हर के रूप में चर दिखाई पड़ रहा है तो ऊपर भेज रहे हैं तो पावर माइनस हो जा रहा है, इसलिए बहुपद नहीं हो रहा। और यहां पे भी हम देखें, यहां पे भी हम देखें कि जो चर है वो हर के रूप में है, लेकिन पावर माइनस है तो ऊपर भेजे तो पावर प्लस हो गया, यानी कि बहुपद का जो कॉन्सेप्ट है वो इस पे लागू हो गया कि चर पे पावर पूर्ण संख्या, इसलिए ये बहुपद है। इस बात का ध्यान रखिएगा। क्या ध्यान रखिएगा कि जब भी चर आपको हर के रूप में दिखाई पड़े तो वहां एक चीज का ध्यान रखिएगा कि अगर हर के रूप में पावर प्लस में है तब तो बोल दीजिएगा कि वो बहुपद नहीं है, लेकिन अगर हर के रूप में चर है और उस पे पावर आपको माइनस दिखाई पड़े, जैसे यहां दिखाई पड़ रहा है, तो उस केस में आपको बोलना पड़ेगा कि जी वो बहुपद है। हम फिर से समझा देते हैं, अगर हमारे सवाल में ये आ जाए, अगर हमारे सवाल में कुछ ऐसा आ जाए, ठीक है, और बोले कि बहुपद है तो बोलेंगे बहुपद है। क्यों? क्योंकि पावर माइनस में है, ऊपर जाएगा पावर प्लस हो जाएगा। लेकिन अगर यही चीज कुछ ऐसा दे दे, यही चीज कुछ ऐसा दे दे और बोले बताओ बहुपद है, तो बोलेंगे बहुपद नहीं है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे हर के रूप में जब है तो ऊपर जाएगा तो पावर क्या हो जाएगा, माइनस में हो जाएगा, इसलिए हम बोलेंगे कि ये बहुपद नहीं है। चलिए एक सवाल इसको देखिए, हम यहाँ लिख देते हैं, ये भी बढ़िया सवाल है और थोड़ा सा टेढ़ा सवाल है, ठीक है। एक्स पे पावर है तीन बटा दो और नीचे भाई साहब लिखा हुआ है रूट एक्स। अब इसको देखिएगा और पहला झलक में आपको क्या दिख रहा है कि सर ये तो एकदम पक्का बहुपद नहीं ही होगा, क्योंकि रूट में भी दिखाई पड़ रहा है चर, बटे में भी पावर दिखाई पड़ रहा है, तो कैसे हो सकता है, कोई चांस ही नहीं है बहुपद होने का। लेकिन मेरे भाई ध्यान से अगर आप समझना चाहते तो समझिए, और इसे हम बहुपद बोलने वाले हैं। कैसे, तो ध्यान से देखो। क्या आपको इतना पता है कि जो हर होता है उसको हम अंश के साथ अलग अलग लिख सकते हैं? तो बोलिएगा हाँ सर, आप बोलिएगा हाँ सर। अरे जल्दी बोलो, <clears throat> नहीं जानते तो जान लीजिए, अरे नहीं जानते हैं तो जान लीजिए। एगो भीम का सिंपल सा हम जोड़ कर लेते हैं, तीन बटा पाँच प्लस यहां लिख लेते हैं दो बटा पाँच। तो क्या इसे आप अगला स्टेप में क्या लिखते हैं, कुछ ऐसा लिखते हैं? बोलिएगा हाँ लिखते हैं। अरे भाई इसका अगला स्टेप यही तो होगा भीम का जोड़ में। तो ध्यान से देखो ना, अंश में कुछ है, है दो पद है, हर में एक चीज दिखाई पड़ रहा है पांच, बराबर का मतलब क्या होता है, बराबर। इसकी जगह जब आप ये लिख रहे हैं तो भाई इसकी जगह ये भी तो लिखा जा सकता है। ध्यान से देखो ना, हर अलग हो गया, इसी अंश के साथ हर अलग हो गया। ये आप कर सकते हैं। हम एक सॉलिड एग्जाम्पल से आपको समझाते हैं। अगर कभी दिखाई पड़े <laughs> x प्लस पाँच एक्स स्क्वायर बटे में x दिखाई पड़े, तो हम इस x को दोनों के साथ लिख सकते हैं। हम इस x को क्या कर सकते हैं, दोनों के साथ लिख सकते हैं, हाँ कि ना? अब बोलिएगा हाँ, ये कर सकते हैं भाई गणित में, ठीक है। और अब यहां से इसको काट के एक कर देंगे और ये इसको काट के पांच एक्स कर देगा, या कॉमन भी लिया जा सकता था, लेकिन हम यहां कॉन्सेप्ट ये समझाना चाह रहे हैं कि हर को अंश में जितना पद है सबके साथ अलग-अलग लिख सकते हैं, सिंपल सी बात है। तो यहां लिख दिए, जो हर था, जो हर था यहां अंश में दो पद था, दोनों के साथ अलग-अलग लिख दिए। अच्छा, इतना तो सबको पता होगा कि कभी भी अगर भाग करने के लिए आ जाए, कभी भी जीवन में भाग करने के लिए आ जाए और उसका बेस अगर सेम होता है, अगर बेस उसका सेम होता है तो हम पावर घटा देते हैं।
यहां क्या लिखा जाएगा, x पे पावर तीन लिखा जाएगा। उसका बेसिक सा कारण है कि x पे पावर पांच का मतलब क्या है, x गुने x गुने x गुने x गुने x। अरे x पे पावर पांच का मतलब <coughs> गुना में पांच बार लिखो, एक दो तीन चार पांच, और x पे पावर दो का मतलब है x गुने x। बोलेगा हाँ सर ये इसको काट दिया, ये इसको काट दिया, x पे पावर तीन हो गया क्योंकि तीन बार x गुना में है। तो भाई ऐसे करके भी तो घटा ही ना, तो सिंपल है, हमेशा आप घटा दीजिए, हमेशा क्या कीजिए, पावर को घटा दीजिए। पांच में दो घट गया तीन आ गया, पांच में दो घट के तीन आ गया, पांच दो आसान था, तुरंत पांच में दो घटा के तीन लिख दिया, ठीक बात। लेकिन क्या अगर कभी आपके सामने ये हम लिख दें x पे पावर पांच बटा दो और x पे पावर तीन बटा दो, तो क्या ये नहीं होगा सोल्व? ये क्या ये नहीं घटेगा? तो घटेगा। क्या प्रोसेस है, तो x as it is रह जाएगा, पांच बटा दो में पावर तीन बटा दो घट जाएगा। हाँ कि ना रे, याद करो ना, अभी तुरंत x पे पावर पांच था और x पे पावर दो था, तो x पे पावर तीन आया, कैसे आया, तो पांच घटाओ दो करके ही तो आया, तो यहां भी आएगा, तो बटे में भी तो आएगा, तो ये क्या हो जाएगा, x की x, पांच में तीन घट गया दो बटा दो, अर्थात कट के एक हो गया, यानी x पे पावर एक अर्थात x हो गया, यानी इसका मतलब x है। आ रहा है बात समझ में क्या? तो सिंपल सा बात है, भाग करना है, पावर को घटा दीजिए। कब? जब बेस सेम होगा। अगर यही लिखा रहेगा x पे पावर पांच और यहां लिखा रहेगा y पे पावर दो, तो इसका कुछ नहीं कर सकते, ये एज it is रह जाएगा। अरे भैया यहां लिखा हुआ है पांच, यहां लिखा हुआ है दस, तब ये ना इसका आप कुछ कर सकते हैं, इसको काट सकते हैं। अगर यहां लिखा ले तीन, यहां लिखा ले पांच, तो इसका क्या कीजिएगा, कुछ नहीं कीजिएगा। अरे बोलो हाँ कि ना। तो ये सब बेसिक सवाल थे, आपको आना चाहिए। चलिए अब इस सवाल पे आते हैं। तो पहला कॉन्सेप्ट हम आपको क्या सिखाए कि भैया हर को हम अलग अलग अंश के साथ लिख सकते हैं। अगर कभी आपको दिखाई पड़ जाए कहीं पे x घटाओ y प्लस जेड बाई दो, तो इसी को हम लिख सकते हैं x बटा दो अलग कर दिए, माइनस वाई बटा दो प्लस जेड बटा दो, दोनों एक ही बात है, हाँ कि ना? मतलब जितना पद है सबके साथ चर को अलग अलग कर दीजिए। हम यहां कर दिए। अब अगर ध्यान से आप देखिएगा तो रूट एक्स रूट एक्स कट गया, तो ये बच जाएगा छह। बोलिएगा हाँ सर। अब यहां तुरंत हम आपको सिखाए हैं कि भैया ये x पे पावर तीन बटा दो है, ये x पे पावर तीन बटा दो है, और मेरे भाई रूट एक्स का क्या मतलब, x पे पावर एक बटा दो। अभी वीडियो के शुरुआत में हम बताए कि रूट का मतलब होता है पावर एक बटा दो। तो रूट के अंदर x था तो x पे पावर एक बटा दो, रूट के अंदर सात दिखाई पड़ेगा मतलब सात पे पावर एक बटा दो। यानी ये जो लिखा हुआ है कुछ ये बात लिखा हुआ है, इस बात का <coughs> मतलब ये है, हाँ कि ना? अब बोलिएगा हाँ।
अब अभी तुरंत हम आपको सिखाए कि भैया भाग करने बोल रहा है, पावर घटा दो, तो x एज इट इज रह जाएगा और तीन बटा दो में हम माइनस एक बटा दो कर देंगे, तो x की x और इसको घटाइएगा, ध्यान से देखिएगा तो दो बटा दो अर्थात x पे पावर एक <coughs> अर्थात x, अर्थात इसका मतलब x है। यानी कि मेरे भाई ये जो पूरा क्वांटिटी दिया गया था ये और कुछ नहीं है, ये है छः प्लस एक्स, तो इसे हम बहुपद बोलेंगे। ठीक है, तो कभी-कभी ध्यान रखना है कि हम उसे सोल्व करेंगे, जो दिख रहा है फिगर एज इट इज उसी को हमेशा जो है हम <coughs> बहुपद नहीं बोलेंगे। कभी-कभी आपको सवाल में वेराइटी या सवाल में थोड़ा सा विरोधाभास दिख सकता है जो हम समझाए उसका, तो थोड़ा सा जागरूक होकर, गणित का यही तो मजा है, यही तो आनंद है कि थोड़ा सा जागरूक होकर बनाएंगे, सजग होकर बनाएंगे तो फिर मजा आने वाला है। चलिए एक आधा सवाल हम आपसे पूछ लेते हैं। देखिए 2020 में ये सवाल आया, बच्चों से पूछा गया कि बताओ कि निम्नलिखित में से कौन बहुपद है, यानी बहुपद कौन है हमें ये बताना है। तो हम क्या देख रहे हैं कि यहां रूट के अंदर चर है तो ये तो बहुपद नहीं है। अरे भैया हम क्या देख रहे हैं कि पावर है चर पे जो बटे में है, तो ये भी बहुपद नहीं है। यहां भी देख रहे हैं रूट है, ये भी बहुपद नहीं है। यहां रूट दिखाई पड़ रहा है लेकिन हमें तो चर देखना है, चर पे पावर पूर्ण संख्या, चर पे पावर पूर्ण संख्या, चर पे पावर पूर्ण संख्या, यानी इस सवाल का जवाब ऑप्शन डी हो जाएगा, हाँ कि ना। अब इस सवाल का जवाब दीजिए। <coughs> कितना महत्वपूर्ण सवाल है, 2020 में भी आया, 2018 में भी आया, 2022 में भी आया, इतना देर आपको पढ़ाए, क्या इसका जवाब आप नहीं दे पाइएगा? पूछ रहा है कि कौन बहुपद नए है, तो बताइए कौन बहुपद नए है। आप बोलिएगा सर ऑप्शन डी बहुपद नए है। क्यों? क्योंकि यहां चर हर के रूप में दिखाई पड़ रहा है, यहां पूर्ण संख्या है, यहां पूर्ण संख्या है तो बहुपद था, ये भी चर पे पावर पूर्ण संख्या है बहुपद है, पूर्ण संख्या है बहुपद है, तो यही बहुपद नहीं था। हो गया मेरा सवाल खत्म। अब जो है इस सवाल पे आते हैं, ये कोई एग्जाम में नहीं आया है, हो सकता है आपके एग्जाम में आ जाए। हम कह रहे हैं कि बताओ कौन बहुपद है, हम क्या कह रहे हैं कि बताओ कौन बहुपद है। अभी तुरंत हम आपको समझाने का प्रयास किए, बोलेंगे भैया ये तो बहुपद नहीं है, ये भी बहुपद नहीं है क्योंकि यहाँ चर हर के रूप में है, यहाँ रूट के अंदर चर है तो ये भी बहुपद नहीं है, और यहाँ भी ये भी बहुपद नहीं है। इसको ध्यान से देखिएगा तो हम क्या पा रहे हैं कि ये x पे पावर एक बटा दो है और ये भी तो x पे पावर एक बटा दो है, क्योंकि रूट x का मतलब क्या है, x पे पावर एक बटा दो, यानी ये और ये तो कट जाएगा।
यानी ये जो <coughs> बात लिखा हुआ है ना, एक्स स्क्वायर प्लस तीन एक्स पे पावर एक बटा दो बटे रूट एक्स, ये कट गया और इसका मतलब है ये एक्स स्क्वायर प्लस तीन लिखा हुआ है तो ये बहुपद है कि नहीं है, तो आप बोलिएगा सर ये बहुपद है, अर्थात इस सवाल का आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। और आज के लिए इतना ही। हमें लगा कि हमें लगता है ऐसा कि आपको मज़ा आया होगा ये सारा सवाल करके, ये कॉन्सेप्ट समझकर। तो आज के लिए इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद।